शमा गरे वासुदेव अब राद शमा दंड युद्ध ये सब व्यर्थ की बाते हैं ये दिवास्तों में आप इस महा युद्ध को टालना चाहते हैं कोई ऐसा प्रस्ताव दीजिए जो मानने किया जा सके और वो प्रस्ताव आप अपने मित्र से मनवा पाएंगे अंगराज मैं अपने मित्र से अनरोध कर सकता हूँ आदेश नहीं दे सकता हाथी के उपर बैठा श्वान जब वन के राजा पर भौगता है तो दोश आथी का है जो उसने अपने सामर्थे का आधार उस श्वान को दिया है वास्तव में आपका सामर्थे ही युवराज के अधर्म का आधार है मेरा सुझाव है आपको कि आप युवराज के पक्ष को त्याग दीजी उसी से आपको खुणने मिलेगा और आपके मित्र को जीवंदार मुझे आपके धर्म पर विश्वास है और मेरा विश्वास ही मेरा धर्म है वासुदेव अपने मित्र के साथ विश्वास घात करने से उत्तम है कि मैं मृत्य को प्राफ्ट हो जाओं मैं आपका संबान करता हूँ अंगराज इसलिए एक अंतिम प्रेत्न करता हूँ नाक्षमा ना दंड ना सामराज्य ना संपत्ति पांडवों को पांच गामों पर स्वतंत्र अधिकार दे दीजे महराज केवल पांच गाम मित्र मुझे वासुदेव का ये सुझाव उचित प्रतीत हो रहा है ये छल है अंगराज छल है ये वासुदेव क्रिश्न पांडवों पुत्रों को पांच गामों दिलाकर स्वतंत्र अधिकार दिलाना चाहते कि अधिकार प्राप्त करने के पश्चार पांडवों पुत्र हमें द्वंद का आवाहन दे सकते हैं अर्थात वासुदेव क्रिश्न किसी भी परिस्थिती में महराज दृत्राष्ट के सो पुत्रों को पांचों पांडवों के समक्ष रनभूमी में खड़ा करना चाते हैं महाबहिपीश्म और महागुरू द्रोन की दहाईता के बिना